किसान भाइयों, आजकल हम देखते हैं कि भाई सभी जगह पे एक तो मिलावट चल रही है या फिर मार्केटिंग चल रही है। जो चीजों की हमें जरूरत नहीं है भाई, टकले आदमी को कंघी बेची जा रही है, तो भाई वो क्यों बेची जा रही है? मतलब देखो ना, मार्केटिंग के अंदर इतना ताकत है कि भाई टकले आदमी को जरूरत नहीं है कंघी की, फिर भी वो कंघी खरीद रहा है। तो इस तरीके से मार्केटिंग का सिखाया जाता है। लेकिन क्या इसके उल्टा अगर वही टकले हम निकले तो क्या? तो अगर टकला नहीं बनना चाहते हो, कंघी नहीं खरीदना चाहते हो, तो आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे खेती के अंदर भी हमारे यही कंघी के रूप में हमें बहुत सारी टॉनिक, बहुत सारी खरपतवार, बहुत सारे आ, हमारे अलग अलग प्रकार के fertilizer, fungicide, insecticide हमें परोसे जाते हैं, बायोलॉजिकल हो या फिर केमिकल हो। तो उनसे अगर आपको बचना है तो आज का यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है कि कैसे मार्केटिंग वाले आपको लूट पाते हैं। ये आपके साथ हो चुका है, हर बार होता है, लेकिन आप इसे समझ नहीं पाते हो। आज का पाँच दस मिनट आपने दे दिया तो आपको सौ टका पता चलेगा कि भाई ये बंदा कह रहा है, ये हमारे साथ तो हर बार हो रहा है, हर रोज हो रहा है, हर रोज होने वाली चीज बता रहा हूँ। यह फॉर्मूला गवर्नमेंट भी अप्लाई करती है आपके ऊपर और कंपनियां वाले भी अप्लाई करती। तो कैसे क्या है, चलिए शुरुआत करते। तो सबसे पहले मार्केटिंग वाले आपको लूट कैसे पाते इसके बा-, बारे में सोचते हैं। तो जैसे कि मैंने उदाहरण के तौर पर बताया कि भाई टकले को कंघी बेची जाती है, तो भाई कंघी भी उसके लिए कोई काम के नहीं, फिर भी वो ले लेता है। तो ये क्यों होता है? तो भाई वहां पे आपका ब्रेन वॉश किया जाता है, आपको सोचने के लिए समय नहीं दिया जाता और उसी समय का फायदा ये भाई साहब उठा लेते हैं मार्केटिंग वाले। अभी मार्केटिंग वाले भी बंदे देख रहे हैं, तो भाई नाराज मत होना, क्योंकि सबको हक है आगे बढ़ने का। तो भाई आप जिसको कंघी बेच रहे हो ना, वो मेरा किसान है और मैं उसको कंघी बेचने नहीं दूंगा। तो ये सबसे पहली बात है। तो सबसे पहली वाली बात, आपको हर एक किसान होता है, किसान को बेवजह के आपने भी देखा होगा, आप घर आते हो, घर आने के बाद पता चलता है यार ये मैंने स्टिकर तो बेवजह ले लिया, अब ये कोने में पड़ेगा, यार ये खरपतवार नहीं लेना चाहिए था, ये कोने में पड़ गया, कोने में पड़ गया। ये बहुत सारी चीजें आप अपना स्टॉक देखिएगा, आपके स्टॉक में दो से चार हो गया या फिर चार से दस हो गया, ऐसी दवाइयां पड़ी रही होगी। जिस किसान के घर में ऐसी दवाइयां पड़ी रही होगी वो उसके लिए कंघी है, समझ जाओ। तो उसको चिपकाया गया है बॉस, इसीलिए वो कोने में पड़, पड़ गया है। अगर किसान अगर इस बात में एक्टिव रहता तो दो क्या भाई, यहाँ पे ये जो नंबर ये जीरो रहना चाहिए था, लेकिन जीरो बिल्कुल भी नहीं। तो ये जीरो कैसे करना है, मैं आप आ-, आज को, आज मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन तरीका बताने वाला हूँ। अब तरीके की तरफ जाते हैं। तो किसान, किसान क्या करता है, किसान को जब समस्या आती है तो वो किसके पास जाता है?
किसान को जब समस्या आती है तो वो सीधा जाता है मार्केटिंग वाले के पास। अभी मार्केटिंग वाला कौन कौन हो सकता है? एक तो वो दुकानदार हो सकता है, या फिर कोई यूट्यूबर हो सकता है, या फिर आपका कंसल्टेंट हो सकता है, या फिर आपका पड़ोस का farmer भी हो सकता है जिसने किसी कंपनी का एजेंसी लिया हो, ठीक है। तो कोई ना कोई मार्केटिंग के रूप में आपके पास सामने खड़ा रहता है। तो वो मार्केटिंग के रूप में आपको क्या परोसता है? कंघी। तो इस कंघी से बचना चाहते हो, दो एक मिनट लगेंगे आपको समझने में सिर्फ। ये समय ही बहुत ही मूल्यवान मूल्यवान है। अगर आप इस समय को अच्छी जगह पे इन्वेस्ट करोगे ना बॉस, आपको कोई भी फंसा नहीं पाएगा, अभी समझ लेना। तो ये जो समय है, इस समय के कारण आपके पास ये गलतियां हो जाती है। अभी देखो, जब किसान के पास समस्या आती है तो उस समस्या का समाधान वो खुद ना सोचकर किसी के भरोसे दे देता है कि भाई मार्केटिंग कोई कंसल्टेंट होगा वो मेरे लिए वो सॉल्व कर देगा, कोई यूट्यूबर होगा वो मेरे लिए सॉल्व कर देगा, कोई दुकानदार होगा वो मेरे लिए सॉल्व करेगा, कोई कंपनी वाला होगा तो वो मेरे लिए सॉल्व करेगा। लेकिन यहाँ पे मैं बात बता देता हूँ भाई, ईमानदार लोग मार्केट में बहुत सारे कम है। मैं तो कहता हूँ भाई निग्लिजिबल है, जो भी जो कि आप उंगलियों पे भी गिन नहीं सकते, पूरी उंगलियां भी नहीं आएगी, इतने ईमानदार लोग कम है मार्केट में। और ऐसे लोग अगर कम होंगे तो उनके पास प्रेशर भी ज्यादा होगा। तो ऐसे लोगों के भी भरोसे ना रहिए, अपना समस्या का हल खुद ढूंढिए, जहां से जानकारी जुटा सकते हो वहां से ढूंढिए। समस्या को पहले समझना है, फिर उसके ऊपर क्या-क्या इलाज दिए गए उसका और आपका समस्या का मेलजोल करना है, कौन सा स्टेज का कौन सा है क्या है, ये सब मेलजोल करने के बाद ही आपको डिसीजन लेना है, जिससे आपका ये जीरो हो जाएगा। ये तो सबसे पहला वाला बात हो गया। लेकिन आपका होता क्या है और क्यों होता है ये बता देता हूँ। आपका मार्केटिंग वाले आपका समय खाते हैं। समय कैसे खाते हैं एक बात बता देता हूँ। फसल को हर रोज फर्टिगेशन करना चाहिए, हर रोज खाद देनी चाहिए। किस किसने यह बात सुना है या फिर कौन कर रहा है, comment सेक्शन में बताइए कि भाई हमारे यहाँ पे बताया जाता है कि फसल को ड्रिप से हर रोज खाद देना चाहिए। ये हर रोज खाद क्यों देना चाहिए, इसका कारण बताइए। ये कारण बताते हैं कि भाई जैसे हम हर रोज खाना खाते हैं वैसे फसल को भी हर रोज खाना खिलाना चाहिए, तभी वो तंदुरुस्त होती है। भाई आप एक दाना भी नहीं दोगे ना fertilizer का, तब भी फसल जीवित रहती है। हमारी सॉइल रिच सॉइल है, श्रीमंत जमीन है, उसके पास सब कुछ है जो हमें एक्स्ट्रा चाहिए या, या फिर हमें फसल को डायरेक्शन देनी, उसके लिए हम fertilizer का इस्तेमाल करते हैं, ना कि फसल को जीवित रखने के लिए fertilizer देते हैं। तो इसीलिए ये जो हर रोज का सिस्टम है ना, ये हर रोज का सिस्टम आपको क्या करता है पता है क्या? आपको वेंचुरी के पास लेके जाता है। वेंचुरी के पास आपका कितना समय जाता है, comment कीजिए, comment कीजिए। वेंचुरी के पास मुझे इतना इतना समय लगता है। तो हर रोज आपको वेंचुरी के पास भी जाना है। इसके बाद एक और चीज ये लोग करते हैं, क्या भाई कॉम्बिनेशन मत बनाओ।
दवाइयों का अलग अलग इस्तेमाल करो, दवाइयों का अलग अलग इस्तेमाल करो। दवाइयों का अलग अलग इस्तेमाल किया तो क्या होगा, जैसे कि मैंने पांच दवाइयां एक साथ मिलाने की मुझे आदत है, तो पांच दवाइयों को एक साथ मत मिलाओ, उसका रिजल्ट नहीं आएगा। ये इसके पीछे तो दो कारण है, मैंने पिछली बार भी बताया। एक तो इनका कालाबाजारी इनको छुपाना है, क्योंकि दो दवाइयां एक साथ मिक्स हो गई और अगर उसमें से एक डुप्लीकेट निकला तो वो फट जाता है, वो तो कालाबाजारी बाहर निकल आता है। जैसे कि चिलेटेड फेरस बेच रहे हैं लेकिन अंदर की तरफ सल्फेट है और बारह इकसठ एक मिक्स कर लिया तो वो डुप्लीकेट वाला फेरस सल्फेट रिएक्शन करता है चिलेटेड, तो वो डुप्लीकेट चिलेटेड निकला, ये खुला हो जाता है ना, तो इसकी वजह से क्या करते हैं ये भाई अलग अलग इस्तेमाल करो, एक साथ रिजल्ट नहीं मिलता, इतनी दवाई एक साथ इस्तेमाल करते हो रिजल्ट नहीं मिलता, ऐसी चीजें आपको परोसी जाती है। अगर छह दवाइयां एक साथ हम स्प्रेइंग करते हैं तो भाई उसका, उसके पीछे का मेहनत, उसके पीछे का कॉस्टिंग सब कुछ बचता है भाई, आपके लिए, आपके फैमिली के लिए वक्त बचता है, आपको सोचने के लिए क्या मिलता है, समय मिलता है। ये कॉम्बिनेशन डालने से आप अभी ये कॉम्बिनेशन नहीं डालोगे तो आप हर रोज क्या करोगे, स्प्रेइंग करोगे, मतलब आपका पूरा दिन किसमें अटका रहेगा, वेंचुरी के पास और स्प्रेइंग के अंदर। इतना सब कुछ मेहनत करने के बाद आपका दिमाग कहां से चलेगा भाई, आपका दिमाग थक जाता है और थकने के बाद आप कहां पे जाते हो, मार्केटिंग वालों के पास। और जो थका हुआ आदमी है वही असल में इनके लिए बकरा होता है। इन्हीं के लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, इन्हीं के लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, आप बकरे दिखाई देते हो उनको, यार भाई आ गया बकरा, थका हुआ है, आज तो बहुत बढ़िया कमाई होगी। तो ये कमाई करके नहीं देना है, आपके जेब में से जा रहा है बॉस। अगर बचना है समय इन्वेस्ट करना पड़ेगा लर्निंग में। ये हर रोज का हमने हमारे साथ जो भी जुड़े चैनल पे हो या फिर कंसल्टेशन के अंदर हो, आज तक जो भी जुड़ा है मेरे साथ, मैंने उसको यही सिखाया कि भाई पांच दिन का गैप रखना है। भले आपको पानी जो दरारें पड़ती है बड़ी बड़ी, उसके लिए जो बड़ी बड़ी दरारें पड़ती है उसके लिए आप एक काम कर सकते हो, आपको ए, एक दिन के अंतराल से पानी देना है पंद्रह मिनट, वो दीजिए, लेकिन वेंचुरी के पास पांच दिन के गैप में जाना है। इससे रिएक्शन नहीं होता है दो fertilizer के बीच में और आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलते हैं fertilizer के। स्प्रेइंग का भी मैं ज्यादातर ये कोशिश करता हूँ कि एक तीर में कई निशाने मारकर कंप्लीट किया जाए, मतलब बार-बार आपको स्प्रेइंग की भी जरूरत ना पड़े, जिससे आपका समय आपको मिल सके। ये समय आपको मिल गया तो भाई ये बहुत ही मूल्यवान है, इसी के लिए तो आप जी रहे और यही गवा रहे, तो ये गवाना नहीं है। हमें समस्या से दूर रहने के लिए हमारा समय समस्या के अंदर लगाना पड़ेगा, मतलब उसके अंदर सोच विचार के लिए लगाना पड़ेगा, लेकिन हमारे पास समय का, काटा जा रहा है इसके जरिए।
ये चीज कोई नहीं बताएगा आपको, पूरे यूट्यूब पे छोड़ दीजिए, पूरे मार्केटिंग में भी कोई नहीं बताएगा। अभी ये एग्रीकल्चर का नहीं है, ये सिर्फ किसान भाइयों के लिए हमारा ये चैनल है और किसान भाइयों का वक्त बचाने के लिए ये चैनल है, लेकिन इसका इस्तेमाल गवर्नमेंट भी करती है। आपको यकीन नहीं होगा, आपको लाइन में क्यों लगाया जाता है? भाई राशन मिल रहा है, भाई ये कार्ड निकालना है, ये इंश्योरेंस निकालना है, लगो लाइन में, एक एक दो दो दिन की लाइन लगती है, तो वो लाइन क्यों लगती है? आपको कोई भी डॉक्यूमेंटेशन करना हो गवर्नमेंट का, उसके लिए लंबी प्रोसीजर क्यों होती है? कोई लोन निकालना है तो वो क्यों क्विक क्यों नहीं होता है, आराम से क्यों नहीं होता है, उसके लिए लंबी प्रोसीजर क्यों रखी है? इसके ऊपर हेमरेज किया जाता है, ये ये कागज लाओ, वो कागज लाओ, अंत में क्या करता है, भाई दे दे, जितना परसेंटेज वाला है उतना दे दे। बैंक में भी ऐसा ही होता है ना, ये कागज लाया, वो कागज लाओ, वो कागज लाओ, अंत में हम क्या करते भाई नहीं मेरे को तू जितना दे सकता है दे दे, हम गिर जाते हैं, क्यों? हमारा समय खाया जाता है। तो ये समय बहुत ही मूल्यवान है, इसको समझेगा जो भी समझ चुके हैं भाई, इतना बड़ा बात बोला है तो एक लाइक भी बनता है और 2000 लाइक का टारगेट है। अगर आप 2000 लाइक का टारगेट कंप्लीट करते हो तो इससे भी आगे वाले खतरनाक चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और मुझे एक जेन्युइनली बताना comment बॉक्स में कि भाई आपके साथ ये चीज हर रोज हो रही है या फिर नहीं, आपका समय कौन कौन सा मार्केटिंग वाला खा रहा है, इसके ऊपर दिमाग लगाओ, अपना समय की बचत करो। समय की बचत हो गई तो आपका समस्या का समाधान होगा, ऊपर से आप अपने परिवार को भी वक्त दे पाओगे। तो यही वाला टाइम मैनेजमेंट भी इसे कह सकते हैं, या फिर मार्केटिंग वाले आपको लूटते कैसे ये।